इस त्योहारों के सीजन में खाने के तेल के दामों में भारी कमी आ सकती है। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेल के दामों में गिरावट आई है। पाम oil के दाम एक साल के निचले स्तरों पर जा लुढ़के हैं। वैश्विक मंदी की आहट के चलते सोयाबीन, सीपीओ, पामोलिन और सूरजमुखी इन सब की कीमतें लगभग आधे से कम हो चुकी हैं। दूसरी ओर पर सोयाबीन की नई फसल की छिटपुट आवक भी शुरू हो गई है, जिससे कीमतों पर असर आया है। दरअसल विदेशी बाजारों में मंदी का असर सभी कमोडिटीज के दामों पर पड़ रहा है, जिसमें खाने के तेल के दाम भी शामिल हैं। विदेशी बाजारों में गिरावट के साथ स्थानीय बाजारों में भी तेल तिलहन में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं मलेशियाई एक्सचेंज में हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सवा पाँच फीसद की बड़ी गिरावट देखने को मिली और शिकागो एक्सचेंज में भी एक प्रतिशत कमजोरी दर्ज की गई। दरअसल सभी तेल तिलहन कीमतों में भारी गिरावट के बावजूद तेल कंपनियों के एमआरपी ऊंचे बने हुए हैं। लगभग चार महीने पहले 2100 डॉलर प्रति टन कांडला पामोलिन का भाव गिरकर साढ़े नौ सौ डॉलर प्रति टन रह गया है। इसके बावजूद खुदरा कारोबारियों द्वारा मनमानी कीमत लेने से उपभोक्ताओं को गिरावट का बिल्कुल भी लाभ नहीं मिला है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पाम oil की कीमतों में भारी गिरावट के बाद भारत ने अगस्त महीने में रिकॉर्ड पाम oil का आयात किया। जुलाई महीने के मुकाबले अगस्त 2022 में पाम oil के आयात में सतासी फीसद का उछाल दर्ज किया गया, जो कि 11 महीने में सबसे अधिक है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पाम oil के दाम एक साल के निचले स्तर पर आ चुके हैं और वहीं भारत दुनिया के बड़े पाम oil के आयातक देशों में शामिल है। इससे जहां देश में खाने के तेल में कमी लाने में मदद मिलेगी, वहीं सबसे बड़े उत्पादक देश इंडोनेशिया को भी इन्वेंट्री घटाने में मदद मिलेगी। अगस्त में भारत ने जुलाई के पाँच लाख तीस हजार चार सौ बीस टन के मुकाबले नौ लाख चौरानवे हजार नौ सौ सतानवे टन पाम oil का आयात किया है। माना जा रहा है कि अब सितंबर में भी भारत दस लाख टन पाम oil का आयात कर सकता है। वहीं बाकी खाने के तेलों के मुकाबले पाम oil सस्ते में उपलब्ध है, इसीलिए कंपनियों ने आक्रामक तरीके से पाम oil का आयात किया है। भारत में फेस्टिव सीजन दस्तक दे चुका है और साथ में शादियों का सीजन भी आने वाला है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि पाम तेल की मांग में तेजी देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.